अभी गर्मी ने ठीक से दस्तक भी नहीं दिये और बाजारों में मिट्टी के घड़े की विक्री बॉड़ गई है ऐसे में राची के आसपास रहने वाले कई कुमार हर दिन साइकल पर कई घड़े बांद कर राजधानी पहुंचते हैं जाजा लिया सायोग्य अंजिनिन में और गर्मियों के मौसम में जो देशी फ्रीज है उसका इस्तमाल हम लोग करते हैं लेकिन खबर ये नहीं है खबर ये है कि ये वैसे लोग है अमलब हम कहते हैं सिल्पकार है जो मिट्टी को एक प्राइब रूप देते हैं घड़ा का रूप देते हैं और उससे भी बड़ी बात यह है 28 km पैदल चल कर साइकिल में लगबग 40-45 इस साइकिल में कितना घड़ा है 40-45 गड़ा है और 28 km पैदल चलते हुए साइकिल में इतना घड़ा लेकर आना आप समझेए कितनी कळी मेहनत है कि ज़ूर बताता है कि गीवन जीने के लिए यह महनद भी ज़रूरी है ये बदाइए सुभै 3 मजे निकले है 28 किलोमेटर दूर की यात्रा करते हुए आ रहे है क्या पैसा मिलना चाहि कि अब अर DAY मिलता है सबस्क्राइब निए तो यह बात है इसके साथ-साथ-साथ-एक-अंतिम सवाल आपसे-ही करेंगे मिट्टी आसानी से मिल जाती है मिट्टी बहुत खोजना पड़ता है तीन तरग का मिट्टी मिलाते हैं उसके बाद उसको फुलाते हैं महिन से बनाते हैं अंकर कंकर निकाल के सब चुना करके बनाते हैं उसके बाद बना के बड़ा करते हैं तब से लकडी लक पोईला लकडी जमा करके पकाते हैं है यह बता है यह मिट्टी जो है क्या सरकारी देर दर से मिलता है जंगल तरफ से लाते हैं कुछ दूर से करेब 10 किलो मुटर दूरी पड़ता है मट्टी लानने के लिए खोज-खोज कि पहनत करते हैं और यह देखिए 28 किलो मीटर की आत्रा पैदल करते हुए रांची आक इन घरों को बेचा जाता है तभी घर परिवार चलता है लेकिन आज भी इन सिल्फकारों को जो है मिट्टी आसानी से नहीं मिलती है राज में मिट्टी कला बोर्ड की भी सापना की गई है लेकिन अब जरूरत यह है कि मिट्टी कला बोर्ड जो है ऐसे सिल्फकारों को लेकर उ न्यूज 11 भारत के लिए कैमरामेन अभीदास के साथ अन्यनी कुमार रहा थी